Handbags carry करना women's की हमेशा से पहली पसंद रही है चाहे वो किसी भी look में हो, वो handbag carry करना नहीं भूल दी और अपने look को handbag के साथ भी complete करती है लेकिन market में हर size का handbag मिलेगा लेकिन हम जो आपको आज handbag दिखाने जा रहें वो इतना छोटा है कि वो pocket में नहीं बलकि आपके हार की उंगली के एक छोटे से पोर्स में भी फिट बैट सकता है जी हाँ, ये छोटा सा बैक क्या है और इससे किसने बनाया है आईए आपको इस वीडियो में बताते हैं नमस्कार दोस्तों बोल स्काई में आपका स्वागत है आज के वक्त में फैशन कब कहां ले जाए कुछ भी कहना मुश्किल है फैशन में कुछ भी ट्रेंड में आ सकता है ऐसा ही कुछ हुआ है एक बैक को लेकर जी हाँ इस बैक की काफी चर्चा है जो कि दुनिया का सबसे छोटा बैक माना जा रहा है तो आपको बताते हैं इस छोटे बैक को बनाने वाली कंपनी का नाम है MSCHF ये कंपनी दुनिया में पॉपिलर है इस वज़ेसे कि ये बहुत सारी छोटी ब्रैंड एक्सिसरीज बनाती है जैसे कि बूट्स और भी कई चीज़े इस ब्रैंड ने हाल ही में अपना एक बैग लाँच किया है जो कि काफी चर्चा में आ गया है आपको बताते हैं ये छोटा सा हैंड बैग ब्रैड क्रम्ब से थोड़ा सा ही बड़ा होगा जीहां हम मजाख नहीं कर रहे हैं जीहां 14 जून को MSCHF ने अपने माइक्रो इसकोपिक हैंड बैग को लाँच करने की योजना बनाई है रिपोर्ट्स की माने तो MSCHF ने इसको प्रेजन्ट करने के लिए इकका दुक्का फ्रेंच कोटियोर हाउस से परमीशन नहीं ली है इसलिए अभी इसकी तस्वीरे सिर्फ सोशल मीडिया हैंडल पर हैं अगर इस बैग के मेजर्मेंट की बात करें तो यह बैग 6057 बाई 222 और 700 माइक्रो मीटर्स का है कह लिजे कि इसे समूंदरी नमक के दाने से भी छोटा माना जा रहा है और सुई की आँख से गुजरने के लिए जो धागा निकाला जाता है उस छेट से भी यह छोटा है आपको बदा दें कि यह माइक्रो इसकोपिक हैंड बैग फोटो पॉलिमर रेजिन से बना हुआ है इसका साइज लगभग धूल के कण के बराबर है दूर से देखने पर हरे रंग का यह फ्लोरो सेंट बैग एक रेडियो अक्टिव अपॉइक या फिर एक अनाच के छिरकाव का एक छोटा सा टुकुला जैसा दिखता है आपको बदा दें इस छोटे से हैंड बैग की पिक्चर्स को वोग मैगजी ने भी अपने इंस्टाग्राम हैंडल से शेर किया है अब ये कब मार्केट में आएगा और इसे कौन खरीदेगा ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा फिलाल आपको ये बैग कैसा लागा हमें कॉमेंट सेक्शन में लिख कर ज़रूर बताएं वीडियो को लाइक करें शेर करें आप चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूलें